मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है english cottage पे। और आज हम लोग करने वाले हैं आपके किताब रेनबो पार्ट 2 के प्रोज सेक्शन से सातवें कहानी a child is born का objective question. इससे पहले इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन हमने कर दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा और बाकी सारे वीडियोस भी अवेलेबल हैं सारे चैप्टर्स के, आप वहां से पढ़ करके अपना बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। अपने सारे दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और सारे ग्रुप्स में शेयर कीजिए। और जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें और ऑल क्लिक कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा, a child is born is written by, यानी a child is born जो है वो किसके द्वारा लिखा गया है। तो चलिए बताइए जल्दी से। मैंने आपको बताया है कि germaine greer के द्वारा ये लिखा गया है, germaine greer के द्वारा ये लिखा गया है chapter a child is born, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा ए जो है ये सही है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ सही है, a child is born Germaine Greer. Second question है प्यारे बच्चों, dot dot is an extract from Sex and Destiny the politics of human fertility, यानी कि ये एक किताब था germaine greer के द्वारा लिखा हुआ और उसी से ये लिया गया है child is born, यानी कि इस किताब के अंदर ये एक एक्सट्रैक्ट के रूप में चैप्टर लिखा गया है। जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं ये इसी किताब से लिया गया है, उनके germaine greer के कौन से किताब से, तो याद रखना Sex and Destiny the politics of human fertility, तो ये किताब से a child is born chapter लिया गया है, option number A, option number A. अब child is born chapter कहाँ से लिया गया है, तो याद रखना सेक्स एंड डेस्टिनी और the politics of human fertility. और ये कौन लिखी है, तो germaine greer, ठीक है, ये किताब लिखी है तो ये कहानी भी वही लिखेगी। चलो क्वेश्चन नंबर 3 है हमारा, Sylheti women and her child are given new dress on the dot dot day of birth, यानी कि सिलेटी वुमेन और यानी कि सिलेटी की जो महिलाएं हैं और जो उनके बच्चे हैं उनको नया ड्रेस दिया जाता है बच्चे के जन्म के किस दिन, तो सातवें दिन हमने पढ़ा है, ऑप्शन नंबर सी, सातवें दिन सेलिब्रेशन होता है, भोज होता है और उनको नए नए कपड़े मिलते हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर 4 है हमारा, in dot dot children under the age of 5 और 6 are looked after by the whole family, यानी कहाँ का जिक्र किया गया है, पूरे परिवार के द्वारा जो बच्चे हैं उनका देखभाल किया जाता है जब तक कि वो 5-6 साल के नहीं हो जाते हैं तब तक। तो बांग्लादेश की बात इसमें हुई थी, याद रखना बांग्लादेश में ऐसा होता है, जो germaine greer है वो चर्चा करती है बांग्लादेश का। क्वेश्चन नंबर 5 है प्यारे बच्चों, Germaine Greer is an dot dot writer, कहाँ की राइटर है, इनका जन्म कहाँ हुआ था और ये कहाँ से बिलोंग करती थी, पालन पोषण कहाँ हुआ था, तो ऑस्ट्रेलिया में, याद रखना ऑस्ट्रेलियन राइटर है ये, ऑस्ट्रेलिया में जन्म हुआ था, वहीं पे पली बड़ी थी, वहीं पे शिक्षा ली थी, तो ऑस्ट्रेलियन राइटर है ये, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 6 है, a woman has to observe various taboos rituals and customs, यानी किस तरह के महिलाओं को इस तरह के जादू टोना और रीति रिवाज को झेलना पड़ता है। तो जो महिलाएं प्रेग्नेंट होती हैं यानी कि जो बच्चे को जन्म देने वाली होती हैं उनको ये जादू टोना जो है वो और जो रीति रिवाज है वो देखना पड़ता है, झेलना पड़ता है, तो pregnant women, option number A.
Question number 7 है मेरे प्यारे बच्चों, garlands of dot dot were given to a new baby, यानी कि किस चीज़ के जो माला है उसको पहनाया जाता है नए बच्चे को। गार्लैंड का मतलब माला होता है, तो हमने पढ़ा है गार्लिक एंड टर्मरिक, यानी कि लहसुन और अदरक का जो माला है वो पहनाया जाता है बच्चे को ताकि उसको नज़र नहीं लगे। तो गार्लिक एंड टर्मरिक याद रखना, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, generally a pregnant woman is sent to her dot dot home for child birth, यानी कि सामान्य तौर पर ऐसा होता है कि जो महिलाएं प्रेग्नेंट होती है उनको कहाँ भेज दिया जाता है बच्चे के जन्म के समय, तो उनको अपने माता पिता के घर भेज दिया जाता है, तो पेरेंट्स हाउस हो जाएगा, पेरेंट्स होम या parents house, option number A, यानी कि जो महिलाएं प्रेग्नेंट होती है वो अपने माता पिता के घर चली जाती हैं अपने ससुराल से, और वहीं पे बच्चे का नॉर्मली जन्म होता है ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 8 है प्यारे बच्चों, in Bangladesh dot dot is a kind of fairy tales, यानी कि बांग्लादेश में कौन सा एक परियों का कहानी है। तो हमने पढ़ा है रूपटोका जो है वो एक परियों का कहानी है। फेरी टेल्स का मतलब परियों का कहानी है। पूछ सकता है आपसे कि रूपटोका जो है वो क्या है, तो बांग्लादेश में एक प्रसिद्ध फेरी टेल्स यानी परियों की कहानी है। तो याद रखना रूपटोका जो है एक परियों की कहानी है यानी कि फेरी टेल्स है। क्वेश्चन नंबर 9 है प्यारे बच्चों, child is born is an extract from, यानी कि child is born जो है वो कहाँ से लिया गया है, तो हमने अभी पढ़ा है ऊपर सेक्स एंड डेस्टिनी से लिया गया है, option number B, sex and destiny से लिया गया है, ऑप्शन नंबर बी। और कौन लिखी है, तो germaine greer, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, Germaine Greer was born in, यानी कि germaine greer का जन्म कहाँ हुआ था, तो इनका जन्म जो है वो कब हुआ था, तो जन्म जो है वो 1939 में हुआ था, 1939 में। और कहाँ हुआ था अगर देखा तो ऑस्ट्रेलिया, एक ऑस्ट्रेलियन थी। और कब हुआ था, तो 1939 में, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 11 है प्यारे बच्चों, dot dot women has to observe various taboos rituals and customs, ये हमने अभी पढ़ा हुआ है, ये रिपीट हो गया क्वेश्चन, तो बोलो जल्दी से, अभी मैंने पढ़ाया है प्रेग्नेंट वुमेन है ना, प्रेग्नेंट वुमेन को अलग अलग तरह के जादू टोना से होकर के गुजरना पड़ता है, है ना, जब बच्चे का जन्म होने वाला होता है। तो चलो 12 नंबर क्वेश्चन है, dot dot women visit her mother's house during pregnancy, यानी कि कौन सी महिला जो है वो अपने प्रेगनेंसी के समय अपने माँ के घर को विजिट करती है, तो हमने पढ़ा है और सिलेटी वुमेन। सिलेटी वुमेन जो है, एक सिलेटी वुमेन यानी कि सिलेटी की जो महिलाएं हैं वो बच्चे को जब जब जन्म देना होता है तो अपने माता पिता के घर जाती हैं, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 13 है, infant and dot dot mortality is greater in traditional societies, यानी कि ट्रेडिशनल बर्थ्स, यानी कि जो बच्चे हैं, जो नवजात हैं उनका और उनके माँ का जो मृत्यु दर है वो ट्रेडिशनल सोसाइटी में, ट्रेडिशनल बर्थ में बहुत ज़्यादा है। यानी पारंपरिक तरीके से जो बच्चों का जन्म होता है उसमें माता और बच्चे के मृत्यु का खतरा काफ़ी ज़्यादा होता है। किस सोसाइटी में, तो अगर सोसाइटी पूछेगा तो याद रखना ट्रेडिशनल सोसाइटी या ट्रेडिशनल बर्थ में, ठीक है। और किसका किसका, तो इन्फेंट एंड मदर, यानी कि बच्चा और माँ का जो मृत्यु दर है वो बहुत ज़्यादा होता है ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ में। इस बात को याद रखना, ट्रेडिशनल सोसाइटी या ट्रेडिशनल बर्थ में इन्फेंट और मदर का मृत्यु दर बहुत ज़्यादा होता है।
Question number 14, the female unique sex and destiny the change is written by. तो चलिए ये हम लोग पढ़ चुके हैं, germaine greer के द्वारा लिखा गया है, है ना। क्वेश्चन नंबर 15 है, dot dot visited an enormous modern hospital for Bantu patient in South Africa. हमने पढ़ा है कि साउथ अफ्रीका में बंटू पेशेंट की स्थिति को देखने के लिए कौन एक बड़े हॉस्पिटल में विजिट की थी, तो याद रखना सेल्जा किटिंजर, यानी कि सेल्जा किटजर जो है वो विजिट की थी एक बड़े हॉस्पिटल में, जहाँ पे देखी थी बंटू पेशेंट की हालत बहुत ही ख़राब थी, वहाँ पे चारों तरफ खून जो है वो फर्श पे फैला हुआ था और महिलाएं दर्द से तड़प रही थी जन्म के समय, कोई देख रेख करने वाला ठीक से नहीं था। तो सेल्जा किटिंजर याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो गया यहाँ पे। Germaine Greer is a famous dot dot writer, यानी कि प्रसिद्ध किस तरह की राइटर है भाई, तो ये फेमिनिस्ट है। महिलाओं की जो बात करें वो होती है फेमिनिस्ट, महिलाओं के हक की बात करें। फेमिनिस्ट को क्या कहते हैं, जो महिलाओं के हक की बात करे उसको फेमिनिस्ट कहते हैं। तो germaine greer जो है वो महिलाओं के हक की बात करती थी, इसलिए ये फेमिनिस्ट थी, ये एक फेमिनिस्ट थी। और ये एक जन्म कहाँ ली थी, ऑस्ट्रेलिया में, याद रखना है, ऑस्ट्रेलियन थी और फेमिनिस्ट थी, यानी कि महिलाओं के हक की बात करती थी। In Bangladesh children are looked after by, जो बांग्लादेश है वहाँ पे बच्चों का जो देखभाल है वो किसके द्वारा किया जाता है, तो होल फैमिली, पूरे परिवार के द्वारा किया जाता है। याद रखेंगे होल फैमिली यानी कि पूरे परिवार के द्वारा किया जाता है बांग्लादेश में और बाकी सारे आसपास के कॉन्टिनेंट में। रुपतोका is told by, यानी कि रुपतोका जो है वो किसके द्वारा सुनाया जाता है, रुपतोका जो है वो बच्चों के आंट के द्वारा यानी कि उनके चाची के द्वारा उनको सुनाई जाती है। रुपतोका क्या है, मैंने आपको बताया है, एक परियों की कहानी है, बांग्लादेश में चलता है इस तरह की कहानियाँ। तो जो छोटे बच्चे हैं उनको उनकी जो आंट हैं वो सुनाती है, उनकी जो चाचियाँ हैं वो रुपतोका फेरी टेल यानी परियों की कहानी सुनाती हैं बच्चों को। क्वेश्चन नंबर 19 है, who visits mother's house as a reward of pregnancy, यानी कि प्रेगनेंसी के रिवार्ड के रूप में कौन अपने माता पिता के घर को यानी कि अपने माँ के घर को विजिट करती है, तो सिलहाटी वुमेन, हमने इसमें पढ़ा हुआ है। सिलहाटी वुमेन जो है अपने माँ के घर चली जाती हैं, यानी कि अपने माता पिता के घर चली जाती हैं जब बच्चे के जन्म के पहले। In the dot dot the husband wife do enjoy more freedom and individuality, यानी कि किस जगह पे जो हस्बैंड और वाइफ हैं उनको ज़्यादा आज़ादी मिलता है, मतलब इंडिविजुअल रूप से, अलग अलग रूप से बच्चों के जन्म के बाद, तो वेस्ट में, ठीक है, किस जगह पे, तो याद रखना वेस्ट में, वेस्टर्न कंट्रीज में जो महिलाएं हैं और जो पुरुष हैं बच्चों के जन्म के बाद वो ज़्यादा आज़ादी महसूस करते हैं, क्योंकि वो अलग रहते हैं अपने होल फैमिली से, यानी कि वहाँ संयुक्त परिवार नहीं होता है, इसलिए वो ज़्यादा आज़ादी महसूस करते हैं और बच्चों का देखरेख खुद करते हैं। लेकिन बाकी सारे परिवार में बच्चों का देखरेख जो है वो पूरा परिवार के द्वारा किया जाता है, लेकिन वेस्ट में जो माता पिता है वो खुद करते हैं और वो फ्री महसूस करते हैं उस स्थिति में। Option number C western countries में, यानी कि पश्चिमी देशों में। तो इस तरीके से मेरे प्यारे बच्चों हमने बहुत ही VVI questions, objective questions complete कर लिया इस चैप्टर का।
आप बने रहिए हमारे साथ और आपका बेहतरीन तैयारी हो रहा है। अगर आपको हमारा प्रयास पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ, और जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। मिलते हैं अगले वीडियो में इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।